आज मैं आपके लिए कुछ ऐसी मूवीज लेकर आई हूँ जो आपको बिल्कुल मिस नहीं करनी चाहिए तो 2022 की टॉप मूवीज की जर्णी को स्टार्ट करते हैं पाच्व नमर की मूवी फॉलो करती है सीडनी नाम की लड़की को जो अपने पैरेंस के साथ ब्रिज हॉलो नाम के एक टाउन में शिफ्ट होती है एक दिन वो हेलोवीन्स की नाइट को एक खतरनाक आत्मा को आजात करा देती है जिसके बाद सारे हेलोवीन्स के डेकोरेशन्स में जान आ जाती है पूरे टाउन को सेफ करने के लिए सीडनी क्या करेगी ये देखना बहुत इंट्रेस्टिंग होगा 5.6 IMDB रेटिंग के साथ इस विचर कर नाम है दकर्स और प्रिजोलो फोर्थ मूवी फॉलो करती है सोफी और अगैथा को जो की बहुत अच्छी दोस्त है एक दिन एक पावरफुल आत्मा दोनों को एक जादू स्कूल में लेकर चली जाती है यहां मेंस्ट्रिकल एक्ट्स प्रेक्टिस कराया जाता है और इस स्कूल में अच्छाई और बुराई दोनों एक साथ एक जिगह पर एक्जिस्ट करती है देखना यह है कि यह दोनों गूड एविल में से क्या चुनती है 5.8 IMDV रेटिंग के साथ इस मूवी का नाम है The School for Good and Evil थर्ड मूवी की स्टोरी फॉलो करती है अनोला नाम के एक लड़की को जिसने जल्द में ही एक डिटेक्टिव एजेंसी खोली है बट उसे कोई केस नहीं मिलता है क्योंकि वो अभी नौस सीखिया है और उसका कोई experience नहीं था एक दिन उसके पास एक छोटी बच्ची आती है मूवी में देखना ये है कि एनोला होम्स उसको कैसे ढूनती है और इसमें जो राज है वो कैसे इसका पता तो मूवी देखने के बाद ही पता चलेगा मूवी कहीं भी बोर नहीं करेगी 6.8 IMDV रेटिंग के साथ इस मूवी का नाम है अनोला होम्स टू दूसरी मूवी फॉलो करती है जूलिया नाम के एक एक एक्ट्रेस को जो अपने बॉइफ्रेंड के साथ रोमेनिया में शिफ्ट होती है वो नोटिस करती है कि कोई अन्नोन परसन उसे हर समय फॉलो कर रहा है ये मूवी मिस्ट्री थिलर का एक अच्छा पंच है So don't miss this 6.3 IMDV रेटिंग के साथ इस मूवी का नाम है वॉचर पहले नंबर की स्टोरी फॉलो करती है डॉक्टर रोस को जो की एक साथ कैट्रिस्ट है उनकी पेशेंट बीवर उनकी आखों के सामने ही एक क्रीपी स्माइल करने के बाद सुसाइट कर लेती है इसके बाद वो स्माइल हर जगहां ही डॉक्टर रोस को एक कर्स की तरह दिखने लगती है। उनकी जिंदगी बत से बत्तर हो जाती है। बीवर का सोसाइट उनके लिए कर्स के रूप में बदल चुका था। इसमें साइकोलोजिकल और हॉरर एंगल अमेजिंग दिखते सो इस मूवी को मिस मत करना बट तभी देखने जब हॉरर देखके आप ना डरो। इस मूवी का नाम है स्माइल।